नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आज हम एक डिस्कस करेंगे एक लेटेस्ट न्यूज़ है दो घंटे पहले की, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर Atomy इंडिया का ऑफिशियल जो ग्रुप है वो इसका लोगो बनाया है अभी Atomy इंडिया ऑफिस की तरफ से, और ये लेटेस्ट लोगो और बहुत ही अच्छा लोगो बनाया है। और Atomy इंडिया ऑफिशियल फेसबुक का ये ऑफिशियल ग्रुप है और ऑफिशियल लोगो है, इसमें पंद्रह हज़ार से ऊपर Members ज्वाइन हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सिर्फ ऑफिशियल ग्रुप ही ज्वाइन करें Atomy इंडिया का, बाकी नकली ग्रुप काफ़ी चल रहे हैं तो उनको ज्वाइन ना करें, वो इलीगल है, ठीक है। तो Atomy इंडिया ऑफिशियल ग्रुप आप ज्वाइन कीजिए, यहाँ पे आपको latest information time to time यहाँ पे मिलती रहेगी। नेक्स्ट जो न्यूज़ है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इसमें आज एक न्यूज़ आई है KYC के रिगार्डिंग, ठीक है। अभी जैसा कि Atomy इंडिया मिस्टर अली की तरफ से जो हमारे एमडी उन्होंने डिक्लेयर कर चुके हैं काफ़ी पहले कि Data Migration का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होने वाला है जून के महीने में, ठीक है। तो जैसे ही वो स्टार्ट होगा उससे पहले ये न्यूज़ आई है, तो इसको आपको फॉलो करना है। जितने भी Leaders हैं जिनका Aadhaar card के ऊपर अगर उनका Mobile No अपडेट नहीं है, अगर आपका Aadhaar card से Mobile No Link नहीं है, तो अभी आपके पास टाइम है, क्योंकि जैसे ही Data Migration स्टार्ट होगा तो वो चीज़ आपको चाहिएगी। तो Atomy क्या कर रही है, जैसे आपका Aadhaar card का नंबर डाल, जैसे सॉरी जैसे आपका पैन कार्ड का नंबर डालते ही ऑटो वेरीफाई हो रहा है आपका पैन कार्ड पाँच सेकंड के अंदर, सेम वे में Aadhaar card भी वेरीफाई होगा अगर आपका Mobile No Link है तो। तो Membership Migration की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होगी और बहुत ही जल्दी कम समय में हम कर पाएंगे अगर आप लोग आपका Mobile No अपडेट कर देते हैं और अपना Mobile No Link करते हैं Aadhaar card के साथ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो website है UIDAI, बाकायदा इसमें Link भी दिया गया है, ओके। तो kindly update your current address, अगर आपका एड्रेस भी चेंज हो, चु, हो चुका है तो वो भी अपडेट कीजिए। और आप में से काफ़ी Members के जो Mobile No हैं वो Link हैं ऑलरेडी, लेकिन आपको चेक करना है कि आपने जो Aadhaar card बनवाते समय जो Mobile No दिया था वो एक्टिव है कि नहीं। अगर वो Mobile No एक्टिव नहीं है तो आप अपना नया Mobile No Aadhaar card से एक्टिवेट कीजिए, ताकि आपका जो KYC है और Atomy का जो Data Migration का काम स्टार्ट होना है साउथ कोरिया की website पे, Atomy इंडिया की website पे, जब माइग्रेशन स्टार्ट होगा तो आपको KYC करनी पड़ेगी। और KYC के लिए Atomy ने एडवांस में जो आपको न्यूज़ दी है कि आप अपना Auto Verification हम करेंगे Aadhaar card के साथ, और जो Membership Migration होगा उसमें Atomy कोरिया website से Atomy इंडिया की website पे, तो उसके लिए आपका जो Mobile No है वो Link होना चाहिए Aadhaar card के साथ, ताकि Auto Verification वो कर सकें बहुत जल्दी प्रोसेस में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करनी है। अभी आपके पास टाइम है ऑलमोस्ट एक दो वीक के आसपास टाइम है, और जैसे ही Data Migration की न्यूज़ आएगी वो आपको बता दी जाएगी हमारे चैनल के माध्यम से, ठीक है। जितने भी जो Members हैं इस न्यूज़ को सुनिए। अगर आपका Mobile No Aadhaar card के साथ Link है तो उसको चेक कीजिए। आगे की वीडियो में हम आपको बताएंगे, पूरा प्रोसेस बताएंगे। Link भी दिया गया है यहाँ पे, आप अपना ईमेल नंबर या Mobile No वेरीफाई करवा सकते हैं। अगर Link है तो आप चेक कर सकते हैं। आपको अपना Aadhaar card नंबर डालना है और आपके पास एक ओटीपी आएगा सिक्स डिजिट का। जो टेक्निकल पॉइंट्स है, टेक्निकल स्टेप्स है, किस तरीके से आपको क्या करना है, वो इस वीडियो के साथ आप बने रहिए, आपको ए टू जेड पूरी जानकारी दी जाएगी, ठीक है। तो अभी तक जितने भी रजिस्ट्रेशन हुए हैं उन सभी का KYC करना है और KYC करने के लिए Atomy ने ये अपडेट दी है। जैसे कि Data Migration का काम स्टार्ट होने वाला है बहुत ही जल्दी, और उससे पहले आप अपना Mobile No Link कीजिए। अगर आपका करंट एड्रेस चेंज हो चुका है तो वो भी आप अपने Aadhaar card के साथ चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, ओके। और इसके बारे में जो भी फर्दर न्यूज़ आएगी और न्यूज़ वो भी आपको हम बताएंगे अपने चैनल के माध्यम से दोस्तों, ठीक है। तो ये सारी न्यूज़ मैंने जो आपको दी है टेक्निकली, अब हम आगे देखेंगे कि किस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना। और ये Link जो आप देख रहे हैं, इस Link पे आप जैसे क्लिक करोगे तो एक नई वेबसाइट ओपन होगी UIDAI की, इस प्रकार से, ठीक है। और उस वेबसाइट के ऊपर आपको Data Migration का जो पूरा काम है वो स्टार्ट करना है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं थोड़े ऐसे यहाँ पे आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहले जैसा कि आप देख रहे हैं, check your email mobile number in Aadhaar card, ठीक है। तो आपको अपना मोबाइल है और जैसे आप Mobile No डालेंगे वहाँ पे आपको फर्दर एक कैप्चा डालना है। कैप्चा के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, बिल्कुल इजी प्रोसेस है, ठीक है। जैसे Mobile No यहाँ पे डाल लेंगे, कोई भी Mobile No X Y Z, ये मैं ऐसे डाल रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद नीचे कैप्चा वेरिफिकेशन करना, राइट साइड में जो देख रहे हैं ये eight J X three T, ये आपको यहाँ पे लिखना है सेम, और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है बस सिंपली। और जैसे ओटीपी आपके मोबाइल में आ जाए तो फिर स्क्रॉल करके स्क्रीन पे नीचे आना और वो छः सिक्स डिजिट का यहाँ पे एंटर करना, आपका Mobile No वेरीफाई हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल है। अगर वेरीफाई नहीं है तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है वो मैंने पूरे वीडियो में दिखाया है। तो इस प्रकार से Atomy इंडिया ऑफिशियल में जो न्यूज़ आई है उसको आप फॉलो कीजिए। अभी जो लेटेस्ट न्यूज़ है उसके अकॉर्डिंग आपको अपना Mobile No Link करना है Aadhaar card के साथ। अगर आपका एड्रेस चेंज हो चुका है तो उसको आप अपडेट कर सकते हैं, उसका एक अलग प्रोसीजर है, ओके। तो आपके जो नियरेस्ट है शॉप है वहाँ पे आप जाइए और वहाँ पे आप अपना एड्रेस है अगर आप चेंज कर चुके हैं करंट एड्रेस तो वो भी आप वहाँ पे अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। और टाइम टू टाइम इसकी सारी जानकारी दी जाएगी। कस्टमर केयर पे कॉल कर सकते हैं आप और ईमेल करके पूछ सकते हैं अगर आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है तो। तो दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल पे आपको Atomy से related latest information, A to Z information और बिल्कुल सही और सटीक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। दोस्तों आप वीडियो पे क्लिक कीजिए, जिस प्रकार से वीडियो पे क्लिक करोगे तो इस प्रकार से जो भी वीडियो आपको देखना है यहाँ पे देख सकते हैं और Atomy की एक अच्छी जानकारी आप हमारे चैनल के माध्यम से दोस्तों यहाँ पे आप प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो हर प्रकार की जानकारी, सही और सटीक जानकारी आपको मिलेगी यहाँ पे हमारे चैनल के माध्यम से, Team Warrior के माध्यम से दोस्तों।
तो अभी हम आपको नाइन स्टेप बताएंगे। अगेन दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ तो आप, ताकि आप KYC ईजिली कर सके जब Atomy में स्टार्ट हो। उससे पहले आपको अपना Mobile No Link करना है Aadhaar card के, Aadhaar card के साथ। जैसे फेसबुक में जो Link दिया गया उस पर आप क्लिक कीजिए तो इस प्रकार की विंडो ओपन होगी। यहाँ पे आप अपना Aadhaar card नंबर डालिए, ये फर्स्ट स्टेप है। ओके, सबसे पहले फर्स्ट स्टेप के अंदर आपको अपना Aadhaar card नंबर डालना है। सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप के बाद आपको अपना Mobile No डालना है। ऊपर आपने Aadhaar card नंबर डाला, सेकंड में आपको यहाँ पे Mobile No लिखा है। जो आपका Mobile No ऑलरेडी अगर Link है तो वो यहाँ पे आपको चेक करना है किस ऑलरेडी काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो यहाँ पे जो आपने स्टार्टिंग में जो Mobile No दिया था वो यहाँ पे डालना है और लास्ट में आपको डालना है कैप्चा और वो यहाँ पे वेरीफाई करना था। फर्स्ट स्टेप में आपको डालना है Aadhaar card नंबर, सेकंड में Mobile No, थर्ड में आपको ये कैप्चा डालना है और फिर सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। ये सेम कैप्चा राइट साइड में जो दिखा रखा है ना, ये डालना है आपको। ओके, नेक्स्ट जो हमारा फोर्थ स्टेप है उसके अंदर ये जो तीनों स्टेप कंप्लीट होने के बाद आपको अपना कैप्चा डालना है। तो यहाँ पे हम कैप्चा डाल देंगे जो राइट साइड में six X eight four B लिखा हुआ है और फिर सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है फिफ्थ स्टेप के अंदर। ओके, तो ये कैप्चा डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है फिफ्थ स्टेप में। जैसे ही आप पांचवें स्टेप के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक मैसेज आएगा, OTP send to your registered mobile number, check your mobile. आप अपना Mobile No चेक कीजिए, जो Mobile No आपने डाला है उसके अंदर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, एक पासवर्ड आएगा। वो पासवर्ड आपको बिल्कुल स्क्रॉल करके नीचे जाइए इस वेबसाइट में, यहाँ पे आपको पुटअप करना है सिक्स डिजिट का मोबाइल ओटीपी कोड जो आया है वो। ओके, जैसे बैंक में आपका Link होता है तो बैंक में ओटीपी आता है, कोड आता है आपके मोबाइल में, जब वो वेरीफाई करते हैं तभी ट्रांजैक्शन होता है। सेम वे में यहाँ पे Aadhaar card वेरीफाई करने के लिए Mobile No आपका Link है या नहीं है, तो इस प्रकार से सिक्स डिजिट का कोड आएगा और मैं ये वेरीफाई कर चुका हूँ। तो एंटर ओटीपी, तो अपने मोबाइल से वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना पड़ेगा और उसके बाद ये मैसेज आएगा check your email mobile number in Aadhaar, the mobile number matches with our record. ये सिंपल मैसेज आएगा नौवे स्टेप में। टोटल नाइन स्टेप है यहाँ पे। और अगेन आप वेरीफाई कर सकते हैं किसी का भी Aadhaar card Mobile No अगर Link है तो उनका, अगर नहीं Link है आपका Mobile No Aadhaar card से तो उसको Link कीजिए दोस्तों और Team Warrior से ज्वाइन कीजिए दोस्तों। आपको Team Warrior एजुकेशन सिस्टम का पूरा सपोर्ट मिलेगा दोस्तों, इंडिया और globally. Thank you very much दोस्तों। और लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन है आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी दोस्तों हमारे चैनल के माध्यम से। जैसा कि आपको पता है Team Warrior India के अंदर और ग्लोबली बहुत ही अच्छा काम कर रही है। हम यहाँ पे आपको सबसे पहले Leaders बनाएंगे और Leaders बनाने के लिए आपको सिस्टम के अंदर आएंगे और जो भी हमारा एजुकेशन सिस्टम है उस सिस्टम के माध्यम से आपको ट्रेंड किया जाएगा, लीडर बनाया जाएगा आपको।